तो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके YouTube channel JR tutorials में। जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी 12th standard का बैच शुरू कर दिया बायोलॉजी का और हमारा एक लेसन ऑलरेडी कंप्लीट हो गया है और हमारा सेकंड लेसन चल रहा है। ठीक है, सेकंड लेसन का नाम क्या है? Reproduction in lower and higher animals की बात चल रही थी। ठीक है, एनिमल्स में भी हम लोग कौन से एनिमल की बात कर रहे हैं? जनरली ह्यूमन की बात कर रहे हैं, हम भी तो एक टाइप के एनिमल ही है। ठीक है, जिसमें हमारे ऑलरेडी 6 लेक्चर कंप्लीट हो गए और आज हमारा लेक्चर नंबर 7 है। ठीक है, इसका मतलब ऑलरेडी 6 लेक्चर पूरे के पूरे कंप्लीट हो चुके हैं और अपलोड भी हो गए हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है jrtutorials। सही बात है। ठीक है, तो अगर आपने वो सारी चीजें अभी तक नहीं देखी तो सबसे पहले जाके वो लेक्चर्स को देख लेना। मैं रिकमेंड करूंगा वो लेक्चर्स आप सबसे पहले जाके देख लो, क्योंकि मैंने बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें उसमें समझा दी है। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको बता दिया था। रिप्रोडक्शन क्या होता है, ठीक है, रिप्रोडक्शन का मतलब मैंने आपको समझा दिया। उसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के भी हम लोग ने दो टाइप्स पढ़े हुए, क्योंकि इस लेसन में सिर्फ दो ही टाइप्स दिए हुए हैं, एक है जिम्यूल फॉर्मेशन और एक है बडिंग। ठीक है, ये दोनों भी मैंने आपको समझाया ऑलरेडी। नेक्स्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सबसे पहली चीज हम लोग क्या पढ़ रहे थे? रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ रहे थे, जिसमें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम दोनों का दोनों मैंने आपका कंप्लीट करा रखा है ऑलरेडी। तो अगर आपने नहीं देखा तो सबसे पहले आप जाके वो वीडियोस देख लेना, क्योंकि वो वीडियोस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, नेक्स्ट चले, आज हम लोग को पढ़ना है गैमीटोजेनेसिस। ठीक है, सब कुछ हम लोग ने ये जितना कुछ पढ़ा है ना रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में, सब कुछ क्यों पढ़ा है? क्योंकि हमको इसके अंदर गैमीट फॉर्म करवाने हैं और गैमीट फॉर्म करवा के हमको क्या करना है? फर्टिलाइजेशन करवाना है, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की निशानी क्या है? फर्टिलाइजेशन। आप सबको याद हो गया होगा कि मैंने बहुत बार बता दिया है सारी चीजें, सही बात है। ठीक है, तो अब आज हम लोग को पढ़ना है गैमीटोजेनेसिस। गैमीटोजेनेसिस का नॉर्मल सा मतलब होता है फॉर्मेशन ऑफ गैमीट। आ जाओ देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है गैमीटोजेनेसिस। गैमीटोजेनेसिस का मतलब मैंने क्या बनाया? फॉर्मेशन ऑफ गैमीट। ठीक है, फॉर्मेशन, गैमीट के फॉर्मेशन की प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? गैमीटोजेनेसिस कहते हैं। अब कितने गैमीट है एक ह्यूमन के अंदर? एक ह्यूमन के अंदर मेनली दो गैमीट पाए जाते हैं। एक होता है स्पर्म जो कि मेल गैमीट है, ठीक है, जो कि क्या है? मेल गैमीट है, और दूसरा होता है ओवम जो कि फीमेल गैमीट है। सही बात है। ठीक है, ओवम का ही दूसरा नाम क्या है? एग या फिर ओसाइट। ठीक है, ये तीन नाम मैंने आपको बताए हुए हैं ओवम के। ठीक है, और जो मेल गैमीट है वो क्या है? स्पर्म। तो हम लोग को आज सीखना है गैमीट बनाते कैसे कैसे गैमीट बनती है। ठीक है, तो दो प्रोसेस हो गए, एक स्पर्म बनाने की प्रोसेस और एक हो गई ओवम बनाने की प्रोसेस। स्पर्म बनाने की जो प्रोसेस है, ठीक है, इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस। क्या कहते हैं इस प्रोसेस को? स्पर्मेटोजेनेसिस। यहां पे लिखता हूं, सही बात है, ठीक है। स्पर्म बनाने की प्रोसेस को हम लोग क्या कहेंगे? स्पर्मेटोजेनेसिस कहेंगे। वैसे ही ऊसाइट बनाने की प्रोसेस को, ठीक है, ऊसाइट यानी ओवम बनाने की प्रोसेस को हम लोग ऊजेनेसिस कहेंगे। तो गैमेटोजेनेसिस दो टाइप के हो गए, एक हो गया स्पर्मेटोजेनेसिस और एक हो गया ऊजेनेसिस, सही बात है, ठीक है। अब हम लोग को दो चीजें पढ़नी है, एक है स्पर्मेटोजेनेसिस और एक है ऊजेनेसिस। अब हमें देखना है कि ये सारी चीजें होती किसमें, ठीक है। सबसे पहली बात, हम लोग ने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ऑलरेडी पढ़ रखा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो जाके वीडियो देख लेंगे, ठीक है। आओ मैं कुछ तुम्हें चीजें बताता हूं उसके बारे में। ये वाला पोर्शन मैं मिटा देता हूं। देखो यहाँ पे होता क्या है, स्पर्मेटो, सबसे पहले हम लोग क्या सीखने वाले हैं, स्पर्मेटोजेनेसिस, ठीक है। स्पर्मेटोजेनेसिस कहां पे होगी, कहां पे गैमीट बनते हैं एक मेल के, ठीक है। मेल के गैमीट याद करो कहां बनते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर बनते हैं। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल कहां पे प्रेजेंट होती है, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर प्रेजेंट होती है। टेस्टिकुलर लोब्यूल्स कहां प्रेजेंट होते हैं, टेस्टिस के अंदर प्रेजेंट होते हैं। जिन बच्चों को ये सब नहीं समझ में आ रहा है, इसका मतलब उन्होंने पिछली वीडियोस हमारी नहीं देखी है, तो आप जाके पिछले वीडियोस देख लेना, ठीक है। क्या होता है, एक स्क्रोटम होता है, ठीक है। इस स्क्रोटम में क्या प्रेजेंट होता है, टेस्टिस प्रेजेंट होता है, सही बात है, ठीक है। इस टेस्टिस के अंदर ऐसे छोटे छोटे लोब्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं, छोटे छोटे लोब्स प्रेजेंट होते हैं। कितने लोब्स प्रेजेंट होते हैं ये भी मैंने ऑलरेडी बताया। अब मैं वापस डीप में ये सारी चीजें नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको इसके ऊपर लेक्चर दिया हुआ है, ठीक है। इस लोब्स को क्या कहते हैं, टेस्टिकुलर लॉब्यूल। इसी टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, छोटी छोटी पतली पतली ट्यूब्स प्रेजेंट होती है। इस ट्यूब्स को क्या कहते हैं हम लोग, क्या कहते हैं, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, सही बात है। इसके अंदर ऐसे पतली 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 ट्यूब्स प्रेजेंट होगी, ठीक है। फिर मैंने आपको टीएस ऑफ लॉब्यूल पढ़ाया था, एक लॉब्यूल लिया था और उसको बीच में से क्या कर दिया था मैंने, कट कर दिया था, और एक मैंने क्या बनाया था, टीएस ऑफ लॉब्यूल, ठीक है। यह है टीएस ऑफ लॉब्यूल। इस लॉब्यूल के अंदर कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट थी, सबसे पहली बात इसके अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल प्रेजेंट होगा। तो अगर मैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को, एक ट्यूब है उसको मैं ऐसे कट कर दूं तो वो जनरली हमको राउंड राउंड दिखेगा, हम लोग उसको ऊपर से देखेंगे, उसका टीएस सेक्शन देखेंगे तो कुछ इस शेप में हम लोग क्या देखने मिलती है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल देखने मिलती है। अब ये वाला स्ट्रक्चर भी मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, ठीक है। ये वाला स्ट्रक्चर भी मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है टीएस ऑफ लॉब्यूल में। याद करो क्या क्या होता है इसके अंदर। इसके अंदर कुछ ऐसी सी सेल्स होती हैं, याद आ रहा है, कुछ इस शेप में सेल्स होती हैं, ठीक है। ये सेल्स क्या करती हैं, नरिशमेंट प्रोवाइड करती है। मैंने क्या नाम दिया था इन सेल्स को, नर्स सेल, ठीक है, या फिर सर्टोली सेल भी कहा था, सस्टेंटिकुलर सेल भी कहा था मैंने, ठीक है। तीन नाम बताया था मैंने इस सेल के। ये सेल का मेन फंक्शन क्या है, जितने भी स्पर्म्स फॉर्म होने वाले हैं, ठीक है, ये स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं करेंगी, लेकिन जो स्पर्म फॉर्म्स होने वाले हैं उनको नरिशमेंट देंगी, ठीक है, उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगी, फूड सोर्स है उनका ये, ठीक है। इनका नाम क्या है, नर्स, ठीक है, या फिर सर्टोली सेल। इसी सर्टोली फिर इसी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बाहर ये जो खाली एरिया पड़ा है यहाँ पे कुछ सेल्स प्रेजेंट होते थे, यहाँ पे कुछ सेल्स प्रेजेंट होते थे। क्या नाम बताया था मैंने इनका? इंटरस्टिशियल सेल, ठीक है। इनका नाम मैंने क्या बताया था? इंटरस्टिशियल सेल या फिर लेडिक सेल बताया था, सही बात है, ठीक है। अब स्पर्मेटोजेनेसिस किसी भी मेल के अंदर स्टार्ट कब होती है? जब एक मेल की प्यूबर्टी हिट होती है, ठीक है। जब एक मेल की प्यूबर्टी हिट होती है around 12 to 13 year of age में, ठीक है। एक मेल की प्यूबर्टी कब हिट होगी? Around 13 to 12 year of age में। कैसे ये स्पर्मेटोजेनेसिस शुरू होती है ये मैंने आपको समझाया था हार्मोनल कंट्रोल में, वापस एक बार सुन लो जिन बच्चों को नहीं याद है। देखो क्या बताया था मैंने, आपके ब्रेन में एक हिस्सा होता है जिसका नाम है हाइपोथैलेमस। देखो आपके ब्रेन में एक हिस्सा होता है जिसका नाम क्या होता है? हाइपोथैलेमस। जैसे ही एक मेल, ठीक है, जैसे ही एक मेल क्या होता है 12 to 13 year of age hit करता है, ठीक है, अपनी प्यूबर्टी हिट करता है, उस टाइम पे ये हाइपोथैलेमस एक हार्मोन सिक्रेट करने लग जाता है, ठीक है। ये जो हाइपोथैलेमस है क्या सिक्रेट करने लग जाता है? एक हार्मोन सिक्रेट करने लग जाता है जिसका नाम है GnRH, सही बात है, ठीक है, जिसका क्या नाम है? GnRH। क्या फुल फॉर्म बताया था मैंने इसका? गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, ठीक है, गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। ये हार्मोन जाके किसके ऊपर एक्ट करता है? पिट्यूटरी के ऊपर। ये हार्मोन किसके ऊपर जाके एक्ट करता है? पिट्यूटरी ग्लैंड के ऊपर। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। जैसे ही ये ग्लैंड पिट्यूटरी के ऊपर हिट किया, ठीक है, जैसे ये ग्लैंड किसके ऊपर हिट किया? पिट्यूटरी के ऊपर हिट किया, पिट्यूटरी दो हार्मोन और प्रोड्यूस करने लग जाएंगे, एक होगा LH और एक होगा FSH, ठीक है। दो हार्मोन रिलीज करेगा। कौन रिलीज करेगा? पिट्यूटरी रिलीज करेगा। कौन कौन से हार्मोन? एक था LH और एक है FSH। इस, ठीक है, अब इसका फुल फॉर्म भी मैंने बताया था आपको लास्ट लेक्चर में, ठीक है। लास्ट लेक्चर मतलब क्या, जब मैं आपको मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पढ़ा रहा था, ठीक है, जब मैं आपको मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पढ़ा रहा था, मैं आपको इसका फुल फॉर्म भी बताया था। और इसका एक और नाम होता है, LH का एक और नाम होता है जिसका नाम क्या था? ICSH, ठीक है। तो याद करो इसका फुल फॉर्म। FSH का फुल फॉर्म होता है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है। LH का फुल फॉर्म होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, और इसका एक और नाम रखा था मैंने तो क्या ही रखा था, साइंटिस्टों ने रखा है, इसका नाम है इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है। इसका मतलब ये किसको स्टिमुलेट करेगा, इसका नाम क्या है? Interstitial cell stimulating hormone. इसका मतलब ये जाके इन इंटरस्टिशियल सेल्स को क्या करेगा? स्टिमुलेट करेगा, ठीक है, उनको छेड़ेगा। ये वाला हार्मोन इसके ऊपर एक्ट करेगा, इंटरस्टिशियल सेल्स के ऊपर एक्ट करेगा। जैसे ही ये हार्मोन इंटरस्टिशियल सेल्स के ऊपर एक्ट करेगा, ये सेल्स एक हार्मोन रिलीज करने लगेंगे इसके इन्फ्लुएंस में, ठीक है। इसके इन्फ्लुएंस में ये सेल एक हार्मोन रिलीज करने लगेंगे। क्या नाम बताया था मैंने? एंड्रोजन।
और मेनली कौन सा एंड्रोजन रिलीज होगा? टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। और यही टेस्टोस्टेरोन रिस्पॉन्सिबल है हमारे बॉडी में स्पर्मेटोजेनेसिस करवाने के लिए, ठीक है। मेल की बॉडी में स्पर्मेटोजेनेसिस सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से होता है? टेस्टोस्टेरोन की वजह से। तो जब टेस्टोस्टेरोन का रिलीज शुरू होगा, ठीक है, जब टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन शुरू होगा तभी क्या होगा? स्पर्मेटोजेनेसिस भी शुरू होगी, ठीक है। स्पर्मेटोजेनेसिस का मतलब जब एक बॉय 12 to 13 years of age में आता है तब उसकी प्यूबर्टी हिट करती है और उसका हाइपोथैलेमस क्या सिक्रेट करने लगता है? जीएनआरएच। जीएनआरएच का फुल फॉर्म मैंने क्या बताया? Gonadotropin releasing hormone. ये एक टाइप का रिलीजिंग हार्मोन है, ये खुद एक हार्मोन नहीं है, ये रिलीज करवाने वाला हार्मोन है। किस पे जाके एक्ट करेगा? पिट्यूटरी पे। और पिट्यूटरी इसके इन्फ्लुएंस में दो हार्मोन रिलीज करेगा, एक है एलएच और एक है एफएसएच, ठीक है। इसी एलएच का एक और नाम रखा था मैंने आईसीएसएच, ठीक है। ये आईसीएसएच जाके किसके ऊपर एक्ट करता है? इन लेडिक सेल्स के ऊपर, लेडिक सेल यानी इंटरस्टिशियल सेल्स के ऊपर। और ये इंटरस्टिशियल सेल्स क्या रिलीज करने हैं, क्या रिलीज करने लगते हैं? टेस्टोस्टेरोन रिलीज करने लगते हैं। अब यही टेस्टोस्टेरोन जाता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर, ठीक है। यही टेस्टोस्टेरोन किसके अंदर जाता है? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर। अब इसी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर मैंने तुमको एक चीज बताई कि यहाँ पे क्या प्रेजेंट है? सर्टोली सेल प्रेजेंट है। अब इन्हीं सर्टोली सेल्स के बीच में यहाँ पे ध्यान दो, इन्हीं सर्टोली सेल्स के बीच में यहाँ पे एकदम मेन सेल्स प्रेजेंट है जो आगे चल के स्पर्म का प्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। ये सेल्स रिस्पॉन्सिबल है स्पर्म बनाने के लिए। क्या कहा था मैंने इन सेल्स का नाम? इनका नाम है स्पर्मेटोगोनियम, ठीक है। इनका नाम क्या रखा है मैंने? स्पर्मेटोगोनियम। सिंगुलर में स्पर्मेटोगोनियम, प्लूरल में स्पर्मेटोगोनिया, ठीक है। सिंगुलर में स्पर्मेटोगोनियम, एक की बात करें तो स्पर्मेटोगोनियम, और अगर बहुत सारे की बात करें तो हम लोग क्या कहेंगे उसे? स्पर्मेटोगोनिया। यही सेल्स आगे चल के क्या करेंगी? स्पर्म का प्रोडक्शन बनाएंगी, ठीक है। ये इन सेल्स को स्टेम सेल्स भी कहते हैं। अच्छे से लिख दो थोड़ा सा। इन्हीं सेल्स को क्या कहते हैं? स्टेम सेल्स, ठीक है। याद करो आपने लोअर स्टैंडर्ड्स में पढ़ा होगा, स्टेम सेल वो सेल होती है, ठीक है, स्टेम सेल्स वो सेल होती है जो बहुत ज्यादा टाइम, ठीक है, uncontrol number of time वो क्या कर सकती है? माइटोसिस कर सकती है, ठीक है। जितना टाइम चाहे वो उतनी टाइम क्या कर सकती है? माइटोसिस कर सकती है। अब आप लोग ने माइटोसिस भी पढ़ा होगा, मियोसिस भी पढ़ा होगा, ठीक है, 10th standard में पढ़ा होगा, 11th standard में पढ़ा होगा। जिन्होंने नहीं पढ़ा उनको मैं थोड़ा सा रिकैप दे देता हूं, माइटोसिस क्या होता है और मियोसिस क्या होता है। ध्यान दो, ये उनके लिए बता रहा हूं जिनको नहीं पता है माइटोसिस क्या होता है और मियोसिस क्या होता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए माइटोसिस और मियोसिस का मतलब, ठीक है। माइटोसिस और मियोसिस दोनों एक टाइप का सेल डिवीजन है, ठीक है। जब एक सेल दो पार्ट में डिवाइड होता है तो यही दो तरीके हैं जिनसे वो डिवाइड हो सकता है। या तो अब देखो एक सेल के अंदर क्या होता है, अपना क्रोमोसोम होता है, ठीक है, एक सेल के अंदर क्या होता है? क्रोमोसोम होता है, और क्रोमोसोम के अंदर क्या रहता है? Genetic material. इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। सेल के अंदर क्या रहता है? क्रोमोसोम, और क्रोमोसोम के अंदर क्या रहता है? Genetic material. Genetic material का मतलब क्या है? चाहे ह्यूमन की बात करें तो डीएनए हो जाएगा, किसी वायरस की बात करें तो आरएनए हो जाएगा, ठीक है। यह जेनेटिक मटेरियल किसके अंदर प्रेजेंट है? क्रोमोसोम के अंदर प्रेजेंट है। यह बात क्लियर है। तो फॉर एग्जाम्पल मैं ह्यूमन की बात कर रहा हूं, तो ह्यूमन में कितने डीएनए प्रेजेंट होते हैं? 46, ठीक है, 46 डीएनए नहीं, 46 क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं। कितने क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं? 46 क्रोमोसोम। तो अगर मैं एक सेल को, ठीक है, मैं एक सेल को दो सेल में डिवाइड करूं, मैं एक सेल को कितने सेल में डिवाइड करूं? दो सेल में डिवाइड करूं, और इसके अंदर भी 46 क्रोमोसोम है, और जो दो सेल्स अलग अलग बने ना, इसके अंदर भी क्या है? 46 क्रोमोसोम है, ठीक है। जनरली मैं तुम लोगों को समझा रहा हूं माइटोसिस क्या होता है और मियोसिस क्या होता है, ध्यान दो। अगर एक सेल डिवाइड होता है दो सेल में जिसके अंदर क्रोमोसोम का नंबर चेंज नहीं होगा, ठीक है, जिसके अंदर क्रोमोसोम का नंबर चेंज नहीं होगा, तो इसे मैं क्या कहूंगा? माइटोसिस, ठीक है। माइटोसिस को ही, ठीक है, माइटोसिस को ही इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं। क्यों इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे क्रोमोसोम के नंबर चेंज नहीं हो रहे हैं। लेकिन वही अगर मैं मियोसिस की बात करूं तो मियोसिस में क्रोमोसोम के नंबर चेंज हो जाते हैं बच्चों। अगर 46 क्रोमोसोम है किसी भी सेल के अंदर, तो जब वो मियोसिस करेगा और जब यहाँ पे सेल्स बनेंगे ना, तो इनके अंदर क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है, ठीक है। तो 46 है, इसका मतलब यहाँ पे कितना आ जाएगा? 23 और 3। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। इसको मियोसिस कहते हैं, ठीक है, जहां पे क्रोमोसोम का नंबर क्या हो जाता है? हाफ हो जाता है। तो माइटोसिस को मैंने कहा इक्वेशनल डिवीजन, ऐसा डिवीजन जहां पे क्रोमोसोम के नंबर चेंज नहीं हो रहे हैं, इक्वली थे। लेकिन मियोसिस मतलब क्या है? मियोसिस को मैं कहूंगा रिडक्शनल डिवीजन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्रोमोसोम का नंबर क्या हो जा रहा है? रिड्यूस हो जा रहा है। समझ में आ रही है बात, ठीक है। तो कहाँ चालू होगी? स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ रहे हैं हम लोग, ठीक है। वापस आ जाओ अपने टॉपिक पे, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ रहे हैं। स्पर्मेटोजेनेसिस कहाँ पे होगी? इन स्पर्मेटोगोनियम में होगी। कब चालू होगी ये स्पर्मेटोजेनेसिस? जब टेस्टोस्टेरोन रिलीज होना स्टार्ट होगा, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन रिलीज होना कब स्टार्ट होगा? जब पिट्यूटरी से क्या आएगा? एलएच आएगा, और वो किस पे एक्ट करेगा जाके? लेडिग सेल्स पे एक्ट करेगा। और पिट्यूटरी से एलएच कब आएगा? जब हाइपोथैलेमस का सिक्रेट करेगा, जीएनआरएच सिक्रेट करेगा। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। आ जाओ आगे चलते हैं और पढ़ते हैं कैसे अपना स्पर्म बनता है, ठीक है। इसको मिटा दूं मैं, आ जाओ। देखो सबसे पहला सेल क्या था? स्पर्मेटोगोनियम, ठीक है। स्पर्मेटोगोनियम जो कि क्या है? एक स्टेम सेल है। एक सेकेंड, ठीक है। स्पर्मेटोगोनियम क्या है? एक सेल, स्टेम सेल है जिसका प्लॉइडी लेवल क्या है? 2n, ठीक है, जिसका प्लॉइडी लेवल क्या है? 2n, मतलब ये क्या है? डिप्लॉइड है, इसके अंदर 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, ठीक है। सबसे पहले ये करेगा माइटोसिस, सबसे पहले ये क्या करेगा? माइटोसिस, और अपने नंबर को इंक्रीज कर लेगा, ठीक है। सबसे पहले ये क्या करेगा? माइटोसिस और अपने नंबर को इंक्रीज कर लेगा। अब उस माइटोसिस में से जितने भी सेल्स बने हैं, ठीक है, जितने भी सेल्स बने हैं उसमें से कुछ सेल, ठीक है, कुछ सेल आगे चल के स्पर्म का प्रोडक्शन करेंगे और बाकी के जो बचे हुए सेल हैं वो वापस क्या बन जाएंगे? स्पर्मेटोगोनियम, ठीक है। क्योंकि मैंने आप लोग को बताया है कि स्पर्म, ठीक है, मेल के अंदर जो स्पर्म है वो अराउंड 80 to 85 years तक बनता रहता है, ठीक है। प्यूबर्टी से बनना चालू हुआ और जब तक एक स्पर्म जब तक एक मैन बूढ़ा नहीं हो जाता या फिर वो मर नहीं जाता तब तक, ठीक है, तब तक उसके अंदर क्या चलती रहती है? स्पर्मेटोजेनेसिस चलती रहती है। मतलब ये जो स्पर्मेटोगोनियम है ये मल्टीपल नंबर ऑफ टाइम क्या कर सकता है? माइटोसिस कर सकता है, ठीक है। कुछ कुछ में ऐसा देखा जाता है कि वो 90-95 इयर्स के भी मैन हो जाते हैं ना, अगर जो बच जाते हैं उनके अंदर भी स्पर्मेटोजेनेसिस चलती हुई दिखाई देती है। समझ में आ रही है बात? ठीक है, दिखाई तो नहीं देती, मतलब उनके अंदर स्पर्म का प्रोडक्शन होता रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होगा? अब देखो स्पर्म का प्रोडक्शन इतने टाइम तक करना है, मतलब स्पर्मेटोगोनियम को तो रहना ही पड़ेगा। तो स्पर्मेटोगोनियम सबसे पहले क्या करेगा? अपना जो नंबर है उसको क्या कर लेगा? इंक्रीज कर लेगा, ठीक है। कैसे इंक्रीज करेगा? माइटोसिस करके, ठीक है, माइटोसिस करेगा और वो क्या करेगा? अपना नंबर इंक्रीज करेगा। अब उसमें से कुछ सेल, ठीक है, जितने भी सेल्स बने उसमें से कुछ सेल आगे चल के क्या करेंगे? स्पर्म का प्रोडक्शन करेंगे और जो बचे हुए सेल है वो वापस किसमें चेंज हो जाएंगे? स्पर्मेटोगोनियम की तरह एक्ट करेंगे और वो वापस माइटोसिस करेंगे, ठीक है, वो अगले स्टेप में काम आएंगे। तो जो सेल आगे चल के स्पर्म बनाने की प्रोसेस में लग जाते हैं उन सेल्स को, ठीक है, माइटोसिस के बाद उन सेल्स को हम लोग कहते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। क्या कहा मैंने? ठीक है, देखो स्पर्मेटोगोनियम, वापस सुन लो, स्पर्मेटोगोनियम के अंदर क्या हुई? माइटोसिस हुई। अब माइटोसिस के अंदर क्रोमोसोम के नंबर चेंज नहीं होते, इसका मतलब ये जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है ये भी क्या है? 2n ही है। सही बात है, क्योंकि यहाँ पे क्या हुई है? माइटोसिस हुई है। अब सारे के सारे प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट यूज नहीं होंगे स्पर्म बनाने के लिए, कुछ वापस किसमें ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे? स्पर्मेटोगोनियम में ट्रांसफर हो जाएंगे। इतनी बातें क्लियर है? इतनी बातें क्लियर है? सही है, ठीक है। अब हम सबको पता है कि गैमीट बनाने के लिए, ठीक है, गैमीट बनाने के लिए हमेशा मियोसिस होती है, गैमीट बनाने के लिए हमेशा मियोसिस होती है और मियोसिस दो पार्ट में होती है। देखो इधर मियोसिस कितने पार्ट में होती है? दो पार्ट में। सबसे पहले होती है मियोसिस 1, ठीक है, सबसे पहले क्या होती है? मियोसिस 1। मियोसिस 1 के अंदर एक्चुअल रिडक्शन होता है, मतलब इसके अंदर क्रोमोसोम क्या हो जाते हैं? कम हो जाते हैं। तो अगर मैं मियोसिस 1 बोलूं तो यहाँ पे कुछ सेल है, ठीक है। अब मियोसिस 1 के बाद जब इसके अंदर मियोसिस 1 हुई, ये मियोसिस 1, M1 लिखा हूं, इसका मतलब मियोसिस 1, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेल बनेंगे उनके अंदर क्रोमोसोम के नंबर कम हो जाएंगे, मतलब अगर यहाँ पे 46 होगा तो यहाँ पे क्रोमोसोम कितने हो जाएंगे? 23 और 23। अगर ये 2n है, ठीक है, तो इसका मतलब ये हो जाएगा n और ये हो जाएगा n, ठीक है। तो इन प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में सबसे पहले होती है मियोसिस 1। सबसे पहले क्या होती है? मियोसिस 1। जैसे ही मियोसिस 1 कंप्लीट होती है, यहाँ पे दो सेल्स मिल जाते हैं जिसके अंदर एक्चुअल क्या हो चुका है? रिडक्शन हो चुका है। इन सेल्स को हम लोग कहते हैं सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। समझ में इतनी बात? ठीक है। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, उसके अंदर मियोसिस चालू हुई, तो जब मियोसिस 1 होगी, ठीक है, याद रखो जब मियोसिस 1 कंप्लीट होगी तभी हमको क्या मिल जाएगा? Secondary spermatocyte. अब कुछ बच्चों को ऐसा लगता है कि जब मियोसिस कंप्लीट हो जाती है ना पूरी, तब हमको सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट मिलता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बच्चों, ठीक है। मियोसिस 1 जब कंप्लीट होती है, कौन सी? मियोसिस 1 जब कंप्लीट होती है तभी हमको क्या मिल जाता है? Secondary spermatocyte. अब सबको पता है कि जब मियोसिस 1 होगी तो उसके बाद वापस क्या चालू हो जाता है? मियोसिस 2, सही बात है, ठीक है। और मियोसिस 2 सेम टू सेम होती है माइटोसिस की तरह, मतलब इसके अंदर कोई भी रिडक्शन नहीं होता। तो यहाँ पे 23 क्रोमोसोम्स बचे थे, तो ये इसमें भी अंदर क्या आ जाएंगे? 23 और 23। सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट के अंदर मियोसिस 1 हुई है, ठीक है, इसके अंदर मियोसिस 1 हुई तभी क्या बना है? सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। और यहाँ पे रिडक्शन हो चुका है, इसका मतलब अब ये 2n से क्या हो चुका है? n हो चुका है। इतनी बात समझ में, ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं, अब इसके आगे क्या होगा? मियोसिस 2 कंप्लीट होगी। क्या कंप्लीट होगी? मियोसिस 2। जैसे ही मियोसिस 2 कंप्लीट होगी, ठीक है, जैसे ही क्या कंप्लीट होगी? मियोसिस 2 कंप्लीट होगी, यहां पे जो सेल बन जाएगा उसे हम लोग कहेंगे स्पर्मेटिड। समझ में आया? इतनी बातें समझ में आई। पूरा मियोसिस खत्म होता है तो स्पर्मेटिड बनता है, ठीक है, पूरा मियोसिस खत्म होता है तो स्पर्मेटिड बनता है। मियोसिस 1 खत्म होती है तो क्या बनता है? सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनता है। समझ में आ रही है बात? देखो ये वाला यहाँ पे, ठीक है, और ये वाला यहाँ पे, इतनी बातें समझ में, ठीक है।
वापस सुन लो क्या हुआ, स्पर्मेटोगोनियम था, वही स्पर्मेटोगोनियम जो किसके अंदर प्रेजेंट है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर प्रेजेंट है। उसके अंदर क्या हुई, माइटोसिस हुई। माइटोसिस क्यों किया, क्योंकि ये अपने नंबर को क्या करना चाहता है, इंक्रीज करना चाहता है। जैसे ही अपने नंबर को इंक्रीज किया, उसमें से कुछ, ठीक है, उसमें से कुछ क्या हो गए, आगे चल के प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बन गए और वो आगे चल के स्पर्म की डेवलपमेंट करेंगे, ठीक है। वो आगे चल के क्या करेंगे, स्पर्म की डेवलपमेंट करेंगे और उसमें से कुछ बचे हुए जो है वो वापस किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, स्पर्मेटोगोनियम में कन्वर्ट हो जाएंगे, क्योंकि आगे चल के भी तो स्पर्म की डेवलपमेंट करनी है, आगे चल के भी तो स्पर्म का प्रोडक्शन करना है, तो वापस वो किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, स्पर्मेटोगोनियम में कन्वर्ट हो जाएंगे। सही बात है, ठीक है। आप लिख रहे हो कि नहीं ये सारी चीज अपने नोटबुक में? I hope कि आप उस साइड भी अपने घर पे भी बैठ के पेन और पेपर लेके बैठ के आप अपनी ये सारे नोट्स बना रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि अगर आप नोट्स नहीं बनाओगे तो आपको ज्यादा टाइम तक कोई भी चीज याद नहीं रहेगी, ठीक है। तो लिखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है, समझ में आई बात। फिर क्या बनेगा, जैसे ही माइटोसिस हुई क्या बना, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बना, ठीक है। जैसे ही प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के अंदर क्या हुई, मियोसिस 1 कंप्लीट हुई। क्या कंप्लीट हुआ, मियोसिस 1 कंप्लीट हुआ। ये क्या बन गया, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। कहीं भी नहीं लिख के आना है पेपर में, बहुत सारे बच्चे मिस्टेक करके आ जाते हैं कि सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट क्या लिख के आ जाते हैं, मियोसिस कंप्लीट हो गई इसका मतलब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बन गया। नहीं बच्चों, मियोसिस 1 जब कंप्लीट होती है तभी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनता है, उसके बाद मियोसिस 2 होती है, ठीक है। उसके बाद क्या होती है, मियोसिस 2 होती है और क्या बनता है, स्पर्मेटिड बनता है। अब ये स्पर्मेटिड भी क्या होगा, एन होगा, क्योंकि मियोसिस 2 किसकी तरह है, सेम टू सेम माइटोसिस की तरह, तो यहाँ पे कोई भी रिडक्शन टेक प्लेस नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पे भी n number of chromosome present होंगे, इतनी बातें क्लियर है। लेकिन ये जो स्पर्मेटिड है ना, ठीक है, जो स्पर्मेटिड है ये एक सेल की तरह दिखता है। ये किसकी तरह दिखता है, एक सेल की तरह दिखता है, जिसके अंदर कितने हैं, n number of chromosome है। लेकिन हमारा जो स्पर्म है वो एक सेल की तरह नहीं दिखता, ठीक है, वो कुछ इस शेप का होता है, कुछ ऐसा सा शेप होता है, सही बात है, ठीक है, कुछ ऐसा सा शेप होता है किसका, एक स्पर्म का। तो अब ये स्पर्मेटिड कन्वर्ट होगा किसके अंदर, एक स्पर्म के अंदर, ठीक है। इसका साइज चेंज होगा, ठीक है, ध्यान से सुनना, आगे चल के इसका कन्वर्जन होगा किसके अंदर, स्पर्म के अंदर, जिसमें सिर्फ और सिर्फ इसका साइज और इसका शेप चेंज होता है, इसका जेनेटिक मटेरियल चेंज नहीं होता, ठीक है। Genetic material same to same N ही रहेगा, लेकिन इसका साइज और इसका शेप क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। इस प्रोसेस को, ठीक है, इस प्रोसेस को, किस प्रोसेस को, स्पर्मेटिड से लेके स्पर्म बनने की प्रोसेस को, स्पर्मेटिड आगे चले क्या फॉर्म करेगा, अलग कलर से लिख ले, ठीक है। स्पर्मेटिड आगे चले क्या बनाएगा, स्पर्म बनाएगा, ठीक है। इस प्रोसेस की, इस कन्वर्जन को हम लोग कहते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। क्या कहते हैं इसको, स्पर्मियोजेनेसिस। लिख दें यहाँ पे, कहाँ लिखें, ये वाला मैं मिटा दूं, ठीक है। I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, ये वाला स्ट्रक्चर पूरा समझ में आ गया, माइटोसिस क्या होता है, मियोसिस क्या होता है। तो ये वाला मिटा देता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ नाम लिखने हैं, ठीक है, समझ में आई बात, ठीक है। स्पर्मेटिड आगे चले किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, स्पर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी स्पर्म को स्पर्मेटोजोआ भी कहते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है, अगर पेपर में स्पर्मेटोजोआ आ गया या फिर स्पर्म आ गया तो दोनों का मतलब क्या है, सेम है। तो आगे चल के ये स्पर्मेटिड किसमें कन्वर्ट होगा, स्पर्मेटोजोआ में कन्वर्ट होगा। इसका सिर्फ और सिर्फ शेप और साइज चेंज होता है, इसका जेनेटिक मटेरियल चेंज नहीं होता है, ठीक है। इस प्रोसेस को कहते हैं स्पर्मियोजेनेसिस, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है। स्पर्मेटोजेनेसिस मतलब क्या होता है, प्रोडक्शन ऑफ स्पर्म, ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म, स्पर्मेटोजेनेसिस था वो, ठीक है। स्पर्मियोजेनेसिस का मतलब क्या होता है, conversion of spermatid into sperm, ठीक है। स्पर्मेटिड का कन्वर्जन होता है स्पर्म में, उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्पर्मियोजेनेसिस। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। अब देखो एक चीज और समझ लो, जब भी ये जब फॉर एग्जांपल ये स्पर्मियोजेनेसिस का सिंथेसिस हो गया, किसके अंदर हो रहा है, ये सारी चीजें इसके अंदर हो रही थी, ठीक है, किसके अंदर हो रहा है सब कुछ, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर हो रहा है। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे फॉर्मेशन हो गया स्पर्मेटिड का, ठीक है, यहाँ पे क्या फॉर्म हो गया, स्पर्मेटिड फॉर्म हो गया। तो ये बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाएगा आपके लिए, थोड़ा मैं मिटा देता हूँ, थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं, ठीक है, इसको सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को। और इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट था, सर्टोली सेल, ठीक है। अब ये सर्टोली सेल, ध्यान से सुनो, ठीक है। अब इसके अंदर क्या बना, यहाँ पे स्पर्मेटोजोआ था, ठीक है, ये स्पर्मेटोजोआ बन गया जो इस यहाँ पे लिखा था मैंने, ठीक है, ये क्या बन गया, स्पर्मेटोजोआ यहाँ पे बन चुका है। ये जो स्पर्मेटोजोआ है, ठीक है, इसका जो सर है ना, इसका जो हेड वाला पोर्शन है, मैं अभी आपको स्पर्म का स्ट्रक्चर बताऊंगा, तो उसमें तीन पोर्शन होता है, एक होता है हेड, एक होता है मिडल पीस और एक होता है टेल। तो इसका जो हेड वाला पोर्शन होता है ना, ये घुसा हुआ होता है किसके अंदर, सर्टोली सेल के अंदर, ठीक है। ये जो हेड वाला पोर्शन है इसका, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ऐसा फॉर्म हुआ है और इसका हेड वाला पोर्शन किसके अंदर घुसा होता है, सर्टोली सेल के अंदर, समझ रहे हो, ठीक है। इसका जो हेड वाला पोर्शन है वो किसके अंदर घुसा होता है, सर्टोली सेल के अंदर। क्यों घुसा होता है, क्योंकि इसको न्यूट्रिशन चाहिए भैया, ठीक है, इसको क्या चाहिए, न्यूट्रिशन चाहिए, समझ में आ रहा है, क्योंकि इतना डेवलपमेंट ये बिना न्यूट्रिशन के नहीं कर सकता, ठीक है। और सिर्फ स्पर्मेटिड का ही नहीं, सिर्फ स्पर्म का ही नहीं, ये जितने भी सेल्स फॉर्म हो रहे हैं ना यहाँ पे, ठीक है, चाहे वो स्पर्मेटोगोनियम हो, चाहे वो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट हो, चाहे वो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट हो, चाहे वो स्पर्मेटिड हो, ठीक है, सब के सब, ठीक है, सब के सब किसके अंदर जुड़े होते हैं, वो सर्टोली सेल से जुड़े हुए होते हैं। ऐसे फॉर एग्जाम्पल ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है, ये इससे ऐसे जुड़ा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल ये सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है, थोड़ा सा बड़ा हो गया ये, तो ये भी किससे कनेक्टेड है, ये भी किसके साइटोप्लाज्म में घुसा हुआ है, सर्टोली सेल के साइटोप्लाज्म में घुसा हुआ है। क्यों घुसा हुआ है? क्योंकि उसको क्या चाहिए, न्यूट्रिशन चाहिए, ठीक है, बढ़ने के लिए क्या चाहिए, न्यूट्रिशन चाहिए, ठीक है। तो अब देखो जैसे ही यहाँ पे स्पर्मेटोजोआ बन जाता है यानी स्पर्म बन जाता है, तो स्पर्म क्या करेगा, अपने हेड को इसके साइटोप्लाज्म से निकालने की कोशिश करेगा, ठीक है, अपने हेड को क्या करेगा, इसके साइटोप्लाज्म से निकालने की कोशिश करेगा, और ये बीच में जो खाली स्पेस होता है ना, ठीक है, इसके अंदर आ जाएगा वो। यहाँ पे बना दूं मैं, थोड़ा सा मिटा देता हूँ। देखो ये ऐसे अपना सर इसके अंदर घुसाया हुआ है, ये ऐसे अपना सर इसके अंदर घुसाया हुआ है, और यहाँ पे ये खाली स्पेस है, ठीक है। इस खाली स्पेस को हम लोग ल्यूमिन कहते हैं, ल्यूमिन ऑफ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, ठीक है। ल्यूमिन आपको पता है, ल्यूमिन किसी भी खाली स्पेस को ल्यूमिन कह देते हैं। जैसे मैंने आपको मैमरी ग्लैंड में भी बताया था, उसमें भी एक ल्यूमिन प्रेजेंट होता है, तो यहाँ पे भी ये ल्यूमिन प्रेजेंट होता है। तो ये जो स्पर्म है ये अपने सर को ऐसे निकालते हैं अंदर से, ठीक है, और ये किसके अंदर आ जाते हैं, इस ल्यूमिन के अंदर आ जाते हैं। इस प्रोसेस को स्पर्मिएशन कहते हैं। क्या कहते हैं इस प्रोसेस को? स्पर्मिएशन कहते हैं। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, आपको समझ में आ गया स्पर्मिएशन क्या होता है, ठीक है। स्पर्मिएशन का नॉर्मल सा मतलब क्या हो गया कि स्पर्म अपना जो हेड है जो सर्टोली सेल के अंदर घुसा हुआ था उसको क्या कर लेता है, बाहर निकाल लेता है और ल्यूमिन के अंदर चला जाता है, ठीक है। इस चीज को क्या कहते हैं, स्पर्मिएशन। स्पर्मियोजेनेसिस का मतलब समझ में आया, conversion of spermatid into sperm, इसको स्पर्मियोजेनेसिस कहते हैं। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। स्पर्मेटोजेनेसिस समझ में आया, कैसे स्पर्म का फॉर्मेशन हो रहा है, इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे स्पर्म का स्ट्रक्चर। अब ये जो बन गया है ना स्पर्म, इसका स्ट्रक्चर भी तो बनाना पड़ेगा, स्ट्रक्चर भी देखना पड़ेगा, वो हम लोग सीखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, अगर आपको ये लेक्चर पूरी तरह से समझ में आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और अगर आप चैनल पर नए हैं, ठीक है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसके पहले के वीडियो लेक्चर भी देख लेना जाके, वरना आपको ये वाला टॉपिक इतने अच्छे से समझ में नहीं आएगा, ठीक है। और हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर देना, 1 मिलियन हमको बहुत जल्दी पहुंचना है, ठीक है। चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.